The master Prakash classes YouTube channel आप सभी लोगों का स्वागत करता है। तो भैया, जूनियर शिक्षक भर्ती में जब से संशोधित परिणाम जारी किया गया है, तब से छात्रों का विरोध प्रदर्शन लगातार जारी है और इलाहाबाद में पीएनपी पर छात्रों ने घेराव किया है। यहाँ पर ये खबर है, इसको हम लोग थोड़ा डिटेल में पढ़ते हैं। संशोधित परिणाम से असंतुष्ट छात्रों का प्रदर्शन पर सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय घेर कर की पुनः परीक्षा की मांग। तो बहुत सारे अभ्यर्थियों के द्वारा दोबारा परीक्षा की जाने की मांग की गई है। चलिए इस खबर को पढ़ते हैं। जूनियर हाई स्कूल में शिक्षक भर्ती का परिणाम जारी होने के बाद अभ्यर्थियों ने नंबर कम होने और फेल किए जाने पर आपत्ति जताई है। युवा मंच के नेतृत्व में बृहस्पतिवार को छात्रों ने सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय, जो कि इलाहाबाद में है, उसका घेराव किया और दोबारा से परीक्षा कराई जाने की मांग की है। यहाँ पर आपको बता रहे हैं कि बहुत सारे छात्रों के साथ ऐसा हुआ है। यहाँ पर साफ-साफ लिखा गया है कि बहुत सारे छात्र ऐसे थे जो पहले पास थे, लेकिन अब उनका जो परिणाम है वो इनवैलिड बता रहा है, इनवैलिड सीरीज बताकर उन्हें फेल कर दिया गया है। इतना ही नहीं, कई ऐसे छात्र भी हैं जिनके नंबर कम हो गए हैं। अगर वो आंसर शीट से अपने नंबर मिला रहे हैं तो उनके नंबर ज़्यादा आ रहे हैं, लेकिन जो परिणाम आया है उसमें नंबर उनके कम कर दिए गए हैं। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि जब टीटी में गड़बड़ी हो सकती है तो जूनियर शिक्षक भर्ती में भी गड़बड़ी हो सकती है। उन्हीं सब बातों के साथ इसको दोबारा पेपर कराए जाने की मांग की जा रही है, क्योंकि पहले आप कुछ रिजल्ट दे रहे हो, अब आप कुछ रिजल्ट दे रहे हो, जिनके ज़्यादा नंबर है उनके कम नंबर बता रहे हो, जो पहले पास थे अब वो इनवैलिड हो गए। तो ये क्या हो रहा है किसी को समझ में नहीं आ रहा है। इस पर आपकी क्या राय है आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और यहाँ पर जो विरोध प्रदर्शन हो रहा है, इस विरोध प्रदर्शन के साथ क्या आप भी हैं और दोबारा से पेपर होना चाहिए अथवा नहीं होना चाहिए, आपकी जो भी राय हो उसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, जिससे हम लोगों को भी पता चले कि जो हमारे व्यूअर्स हैं, हमारे सब्सक्राइबर्स हैं, हमारे स्टूडेंट्स हैं, वो क्या चाहते हैं। ठीक ना भैया।